दोस्तों, आज हम जानेंगे UX design बिल्कुल फ्री में कैसे सीखे। अगर मैं कहूँ एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहाँ से आप कम समय में कंप्लीट UX design सीख के एक सिक्योर फोर लाख पर एनम वाला जॉब पा सकते हो तो कैसा लगेगा? बिलीव नहीं हुआ ना, लेकिन रतन टाटा ने सच में एक ऐसा free training and guaranteed job program launch किया है सभी कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए, जहां पे आपको क्लासरूम कोचिंग दी जाएगी, फ्री यूनिफॉर्म एंड बैग भी मिलेगा और स्किल सीख जाने के बाद इंटरव्यू राउंड्स भी आपको टाटा कंपनी अरेंज करवा के देगी। ये वीडियो काफी एक्साइटिंग होने वाला है क्योंकि मैंने इसको पांच पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। आज के टाइम एक प्रो UX designer बनने के लिए क्या roadmap है, कौन कौन सा स्किल सीखना होगा, टाटा कंपनी की कौन सी free training and job program है, UX design प्रैक्टिस करने के लिए फ्री रिसोर्सेस और घर बैठे कैसे पार्ट टाइम एक्स्ट्रा पैसे कमा सकते हैं, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप डिटेल में जानेंगे। इस वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा कि कैसे बिना डिग्री के आप भी एक प्रोफेशनल UX designer बन सकते हो। So without any further delay let's get started. दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक गुड न्यूज बता दूं आपको। अब Unacademy ने एक काफी unique and simple platform launch किया है जहां आप अपना एक बिल्कुल फ्री प्रोफेशनल प्रोफाइल बना के थाउजेंड से भी ज्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज अनलॉक कर सकते हो, क्योंकि Unacademy लेके आया है अपना ब्रांड न्यू ऐप जिसका नाम है Nextlevel. देखिए, ये बिल्कुल एक ऑनलाइन गेम की तरह है। पहले आप कोडिंग मैचेस से अपनी प्रोफिशिएंसी प्रूव करो, फिर आपको एक से बढ़कर एक टेक एंथुसियास्ट के साथ कोडिंग फेस ऑफ करने का मौका मिलेगा। और अब तो Nextlevel सीजन भी आ गया है, जिसका मतलब है कि आप मंथ एंड तक पार्टिसिपेट कर सकते हो। जो टॉप थ्री कैंडिडेट्स होंगे उनको एक्साइटिंग गिफ्ट्स मिलेगा like Apple MacBook, iPad and Kindle. जितने मैचेस आप जीतेंगे उतनी आपकी रेटिंग ऊपर जाएगी और उतना ही जॉब अपॉर्चुनिटीज आपके लिए अनलॉक होंगे। इससे आप कोडिंग को कूल वे में और बेटर प्रैक्टिस कर सकते हो। एंड न्यूली लॉन्च सीजन्स की वजह से आप स्क्रीन पे दिखने वाली इन सभी लीडिंग कंपनीज में इंटरव्यूज भी दे सकते हो। Nextlevel के पास हर किसी के लिए जॉब्स है। जैसे देखिए, ये company N S Java developer and Python developer वाले चार से बीस लाख पर एनम की जॉब के लिए स्पेशली एबल कैंडिडेट्स को हायर कर रहे हैं। इसमें आप अपने दोस्तों को भी इन्वाइट करके उनको कोडिंग कॉम्पिटिशन के लिए चैलेंज कर सकते हो। ये ऐप हंड्रेड परसेंट फ्री है and it is available on Google Play Store and iOS for download. मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया है, उसमें क्लिक करके आप डाउनलोड करो और कोडिंग चैलेंज ज्वाइन करो। बहुत लोगों का नेम तो वेट लिस्ट से भी हट चुका है और अगर आप अपने फ्रेंड्स को रेफर करते हो तो आपका नेम वेट लिस्ट में ऊपर मूव हो जाएगा। I am already on the app, use my code A S H double four two three to join and we can play together. App link is in the description, go and download now. अब जैसा कि हम बात कर रहे थे, अगर आपने कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से पढ़ाई नहीं की है और आपको कोडिंग और प्रोग्रामिंग से भी डर लगता है, लेकिन आपको मोबाइल ऐप, वेबसाइट डिजाइन और IT industry में काम करने का डिजायर है, तो आपके लिए UX design एक बेस्ट नॉन टेक फील्ड है। देखिए, नौकरी डॉट कॉम की इस रिपोर्ट के हिसाब से UX design 2023 में टॉप टेन skills में फोर्थ नंबर पे आता है। इंडिया में एक फ्रेशर UX designer की annual salary rupees three lakh से शुरू होता है और एक्सपीरियंस के बाद रुपीज ट्वेंटी टू लाख तक जा सकता है। इसे आज के डेट का हॉटेस्ट जॉब भी कहा जा रहा है। किसी भी ब्रांड का 94% फर्स्ट इंप्रेशन उनके डिजाइन के थ्रू जाता है। अगर एप्पल जैसी बड़ी कंपनी का भी UX design poor and powerless होता तो आज वो लोगों का मोस्ट फेवरेट ब्रांड नहीं बन पाता।
आजकल लोगों का अटेंशन स्पैन एट सेकंड से भी कम हो गया है। इसीलिए जिन ऐप्स, वेबसाइट, डिजिटल प्रोडक्ट्स का UX UI design best नहीं होता, मार्केट ट्रेंड्स के अकॉर्डिंग नहीं होता, उन्हें पब्लिक धीरे धीरे यूज करना ही बंद कर देती है। इससे अच्छे से अच्छे बिजनेसेस को भी हैवी लॉसेस देखना पड़ता है। आजकल सब ऑनलाइन शॉपिंग पसंद कर रहे हैं, इसीलिए कस्टमर्स के लिए किसी कंपनी का ट्रेडिशनल स्टोर कैसा दिखता है उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि उनका वेबसाइट डिजाइन कैसा है। इंडिया में स्टार्टअप कल्चर शुरू हो गया है, डेली ढेरों कंपनीज खुल रही है और वो सभी अपने कंपनीज में यूआई यूएक्स डिजाइनर्स को रखना चाहते हैं, इसीलिए जॉब अपॉर्चुनिटीज बहुत है। तो चलो देखते हैं कि UX designer का क्या काम होता है। UX design and UI design दो अलग अलग स्पेशलाइजेशन है। UX design यानी कि यूजर एक्सपीरियंस डिजाइन, ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें डिजाइनर डिजिटल प्रोडक्ट्स क्रिएट करता है such as website and apps, ये ध्यान में रखते हुए कि वो easy to use, simple and enjoyable हो। इसमें डिजाइनर्स को human psychology, customer behaviour and preferences भी स्टडी करना पड़ता है ताकि वो उस हिसाब से वेबसाइट या ऐप को डिजाइन कर सके एंड कस्टमर्स को वो यूज करके हंड्रेड परसेंट सेटिस्फैक्शन मिले। फॉर एग्जाम्पल, आपको अक्सर प्रोडक्ट्स के नीचे लिमिटेड टाइम ऑफर और लो स्टॉक्स लेफ्ट का अलर्ट दिखाता होगा। ये एक साइकोलॉजिकल टेक्निक है कस्टमर में अर्जेंसी क्रिएट करने का ताकि वो जल्दी एक्शन ले। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, जब आप कोई प्रोडक्ट सर्च करते हो तो एक्सपेंसिव आइटम्स ऊपर डिस्प्ले होता है और अफोर्डेबल आइटम्स नीचे। इससे कस्टमर्स को लगता है कि नीचे वाले अफोर्डेबल आइटम्स एक बेटर डील है। उसके बाद जब आप कोई आइटम परचेस करते हो तो उसका packaging, shipment and delivery progress भी आपको colourful timeline and badges के साथ दिखाते हैं ताकि आपको लगे कि आप अपना गोल्स अचीव कर रहे हो। लेकिन क्या आपको पता है पुअर UX design एक कंपनी के लिए कितना बुरा हो सकता है? 2012 में एप्पल ने खुद का मैप्स एप्लीकेशन निकाला था और गूगल मैप्स को आईफोन एंड आईपैड से हटा दिया था, लेकिन एप्पल मैप्स में इतने इश्यूज थे कि कस्टमर्स को बेसिक सर्च बार भी ढूंढ के नहीं मिल रहा था और वो अनसेटिस्फाइड थे। ये तो मैंने कुछ बेसिक एग्जांपल्स दिए, लेकिन एक professional UX designer complete user experience को डिजाइन करते हैं। ओके, ये तो गया UX design. अब ui design में यूजर इंटरफेस को डिजाइन किया जाता है, यानी किसी भी वेबसाइट एंड ऐप का ग्राफिकल लेआउट। फॉर एग्जाम्पल, आप डेली लाइफ में काफी ऐप्स यूज करते हो, उसमें बटन्स, टेक्स्ट, इमेजेस, कलर कैसा रहेगा, ये सब कुछ UI designer क्रिएटिवली सजाते हैं और एक अच्छा लुक एंड फील वाला एप्लीकेशन यूजर इंटरफेस तैयार करके देते हैं। UI designer ग्राफिक डिजाइनर्स ही होते हैं, बस उनका काम यूजर इंटरफेस से रिलेटेड होता है। आपने ये तो सुना होगा कि graphic designers make things beautiful while UI designers make things beautiful to use. अब आप सोच रहे होंगे कि जब यूएक्स एंड ui designer दो अलग अलग स्पेशलाइजेशन है तो बहुत से जॉब वैकेंसीज में UI slash UX designer required ऐसा क्यों लिखा रहता है? वो इसीलिए क्योंकि ज्यादातर कंपनीज ऐसे कैंडिडेट्स को प्रेफर करते हैं जिन्हें यूएक्स यूआई दोनों डिजाइन आता हो। बहुत से लोग दोनों ही स्किल सीख जाते हैं और आप भी यूएक्स एंड यूआई दोनों स्किल सीख सकते हो। इससे आपको और भी जॉब अपॉर्चुनिटीज मिलेंगे। ऑलराइट, अब देखते हैं कि UX designer kaise bane. आज आपको LinkedIn पे बहुत से ऐसे इंस्पिरेशंस मिल जाएंगे क्योंकि कई लोग engineering, MBA, accounting and teaching जैसे career से स्विच करके आज as a full time UX designer employ काम कर रहे हैं, जिनके पास पैसा एंड टाइम की कमी है लेकिन अनडाइंग पैशन है UX design सीखने का, तो उनके लिए ये ट्रेनिंग एंड जॉब प्रोग्राम ही बेस्ट है क्योंकि ये एक ऐसा स्किल है जिसमें हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस के बिना सिर्फ थियोरेटिकल नॉलेज से आप कभी आगे नहीं बढ़ सकते। लेकिन अगर आप टेंथ या ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हो और आपने ठान लिया है UX design में ग्रेजुएशन करने का, तो कुछ कॉलेजेस शॉर्ट टाइम डिग्री और डिप्लोमा भी ऑफर करती है, आप इन्हें ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन अगर आप पैसा बचाना चाहते हो तो रतन टाटा ने Tata Strive पे एक नया free online UX design training and job program launch किया है, जो इंटरनेट पे बहुत पॉपुलर है। तो एडमिशन सेंटर एंड एलिजिबिलिटी जानने के लिए अपने ब्राउजर पे टाइप करो Tata Strive और इस फर्स्ट लिंक पर क्लिक करके वेबसाइट पे आ जाओ। Tata Strive का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। यहाँ what we do के अंदर आपको सेंटर्स पे क्लिक करना है। Then यहाँ तीन टाइप्स का सेंटर आपको दिख जाएगा। जिनको नहीं पता, Tata Strive Tata trust group का एक स्किल इनिशिएटिव है, जिनमें वो इंडिया के अनएम्प्लॉयड स्टूडेंट्स को 25 सेक्टर्स में प्रैक्टिकल ट्रेनिंग देके जॉब दिलवाते हैं और उनको भी हेल्प करते हैं जो अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हो। आज Tata Strive का 100 लर्निंग सेंटर्स मौजूद है इंडिया के 27 अलग अलग स्टेट्स में। छह लाख बच्चे यहाँ से ट्रेनिंग लेके जॉब पा चुके हैं। यहाँ फ्री यूनिफॉर्म एंड बैग के साथ आपको कंप्लीटली फ्री में प्रैक्टिकली UX Design सिखाया जाएगा और उसके बाद प्लेसमेंट भी दिया जाएगा। इनका ऑफलाइन सेंटर्स प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस की तरह बहुत क्लीन होता है। यहाँ आपको cafeteria, classroom, labs, parking area सब कुछ मिल जाएगा और रोज आठ से नौ आवर्स का फेस टू फेस क्लासेस भी होगा। अब जो UX Design का कोर्स है वो अभी कुछ ही सेंटर्स में लॉन्च हुआ है। देखिए अभी हम इनके सेंटर्स वाले पेज पे, पहला है Tata Strive का ऑफिशियल सेंटर्स, दूसरा एक्सटेंशन सेंटर्स और तीसरा पार्टनर सेंटर्स। अब आप एक्सटेंशन सेंटर्स में क्लिक करने से आपके सामने कुछ स्टेट्स का लिस्ट खुल जाएगा। फिर आपको गुजरात पे क्लिक करना है। ये देखो गुजरात में दो सेंटर्स है और दोनों सेंटर्स में ही UX Design की कोर्स प्रोवाइड की जा रही है। यहाँ सेंटर का एड्रेस, फोन नंबर, कौन से कौन से courses करवाए जा रहे हैं, सब कुछ आपको मेंशन मिलेगा। नीचे एक लिंक है क्लिक टू व्यू फ्लायर, इस पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने एक पीडीएफ खुल जाएगा। इसमें पूरी रिक्वायर्ड डिटेल्स लिखी हुई है। सी यहाँ थर्ड नंबर पे UX Design का कोर्स है। ये ट्रेनिंग टोटल टेन वीक्स का रहेगा। वैसे तो UX Design कोई भी नॉन टेक बैकग्राउंड का स्टूडेंट इजीली सीख सकता है, लेकिन Tata Strive ने यहाँ कुछ स्पेशल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगा है। यहाँ के एलिजिबिलिटी के हिसाब से वो स्टूडेंट्स इस प्रोग्राम को कर सकते हैं जिनका ग्रेजुएशन बीएससी जनरल में था, BTech, engineering, BCA, MCA and BSc IT. ये ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद Tata Strive आपको फुल प्लेसमेंट सपोर्ट देगी। यहाँ कुछ प्लेसमेंट पार्टनर्स का नाम मेंशन्ड है जहाँ आप जॉब पा सकते हो, like Infosys, Microsoft, Accenture, Axis Bank, Kotak Mahindra Bank etcetera. अब एज ग्रुप की बात करें तो 20 से 27 इयर्स के सभी स्टूडेंट्स एलिजिबल है। इस प्रोग्राम में और भी एडिशनल बेनिफिट्स मिलता है, जैसे कि कंप्यूटर एंड इंग्लिश ट्रेनिंग दिया जाएगा, वर्क प्लेस में कैसे काम करते हैं, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, कम्युनिकेशन skills, सब कुछ आप सीखोगे। यहाँ पे क्लासरूम साइज भी स्मॉल रखा जाता है ताकि आप अपने ट्रेनर से और भी इंटरेक्शन करके सारे डाउट्स क्लियर कर सको। दोस्तों ये कोर्स और भी कई ब्रांच में करवाई जा रही है जिसका डिटेल्स वेबसाइट पे अपडेट नहीं हुआ है। आप डायरेक्ट इनके टोल फ्री नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हो या अपने नियर सेंटर्स जैसे कि हैदराबाद, पुणे, दिल्ली जैसे ब्रांचेस पे कॉल करके पूछ सकते हो कि वहां पे UX Design की कोर्स स्टार्ट हुई है कि नहीं। क्योंकि मेरी बात उनके सेंटर के एक मैनेजर से हुई तो उन्होंने कहा था कि बहुत से ब्रांच में जल्दी ये कोर्स स्टार्ट होगा। ऑलराइट गाइज, अगर आपको गुजरात नहीं जाना तो महाराष्ट्र के सेंटर नागपुर में भी ये कोर्स अवेलेबल है, देख सकते हो। एडमिशन लेने के सबसे पहले चेक कर लेना कि आपकी क्वालिफिकेशन मैच कर रही है कि नहीं। एडमिशन करवाने के लिए सबसे पहले ब्रांच का कॉन्टैक्ट नंबर लो और उनको कॉल करके पूछो कि UX Design course का न्यू बैच कब से स्टार्ट होगा। जब भी बैच स्टार्ट हो रहा है दो दिन पहले सेंटर में पहुंच जाओ और एडमिशन करवा लो। यहाँ आपको टेन टू इलेवन वीक्स के लिए अपने रहने और खाने का खर्चा खुद ही अरेंज करना पड़ेगा। ओके, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो UX designer बनने के लिए आपको थ्री टाइप्स ऑफ skills सीखना है, soft skills, hard skills and transferable skills. Hard skills में आता है user research and analysis technique, user के प्रेफरेंसेस को कैसे समझना है, ये कोर जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है यूएक्स डिजाइनर्स का। फिर wire framing and prototyping, user and usability testing, user data को इजीली विजुअलाइज करके समझने के लिए यूएक्स डिजाइनर्स अपने काम के दौरान कुछ टूल्स यूज करते हैं like UX tools, Miro, Flowmap, Plectica, Whimsical etcetera. और वायर फ्रेमिंग एंड प्रोटोटाइपिंग के लिए आप Figma, Sketch and Adobe XD जैसे पॉपुलर सॉफ्टवेयर में से कोई भी एक सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हो। फिग्मा आजकल बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हो रहा है, आपका डिजाइन इसमें ऑनलाइन सेव रहता है, कई लोग लाइव आपका डिजाइन देख सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, डिजाइनिंग में आपको हेल्प भी कर सकते हैं। ओके, अब देख लेते हैं कि आप ऑनलाइन पार्ट टाइम काम करके कैसे एक्स्ट्रा मनी इनकम कर सकते हो। अगर आप फाइबर पे जाते हो तो देख सकते हो कितने सारे freelancers simple and unique UX design sell करके पैसे कमा रहे हैं। यहाँ लोग एक पेज और स्क्रीन डिजाइन का फोर्टी थाउजेंड, ट्वेंटी वन थाउजेंड और यहाँ तक कि सिक्स थाउजेंड भी चार्ज कर रहे हैं। तो आप भी ये स्किल सीख के फाइबर पे एज अ फ्रीलांसर काम कर सकते हो। स्टार्टिंग में अपने एक्सपर्टीज के हिसाब से अफोर्डेबल रेट रखो, फिर कुछ ऑर्डर्स मिलने के बाद आप skills के हिसाब से अपने रेट बढ़ाओ। सिर्फ यहाँ नहीं बल्कि आप LinkedIn पर भी कई यूएक्स यूआई डिजाइनर्स के साथ कनेक्ट होके उनसे सीख सकते हो और क्लाइंट्स ढूंढ के उनके लिए काम कर सकते हो। ऑलमोस्ट सभी यूएक्स यूआई डिजाइनर्स के पास अपना अट्रैक्टिव पोर्टफोलियो होता है जिसमें वो अपना best work as a sample showcase करते हैं। आपको भी अपना पोर्टफोलियो बनाना पड़ेगा, उसके लिए कई ऑनलाइन वेबसाइट्स है like Behance, Dribbble, Adobe portfolio, Pixpa, Cargo, जहां आप दूसरे यूएक्स डिजाइनर से इंस्पिरेशन लेके भी अपना पोर्टफोलियो बना सकते हो। ऑलराइट दोस्तों, अब मैं आपको दो ऐसे वेबसाइट्स बता रहा हूँ जहां आप फ्री में यूएक्स डिजाइन प्रैक्टिस भी कर सकते हो, क्योंकि प्रैक्टिस नहीं करोगे तो भूल जाओगे। नंबर वन है स्केचिंग फॉर डॉट कॉम। यहाँ पे आप डेली पांच से दस मिनट्स के लिए डिजाइनिंग चैलेंज में पार्टिसिपेट कर सकते हो। ये साइट आपको डेली हंड्रेड डेज के लिए डिजाइन कॉन्सेप्ट्स एंड ऑब्जेक्ट्स भी भेजेगा और आपका काम होगा उनके लिए एक स्केच तैयार करना। दूसरा वेबसाइट है U X challenge dot C O. यहाँ पे आप UX design case study solve कर सकते हो और बाद में अपने इंटरव्यू में कंपनीज को दिखा के उनको इंप्रेस कर सकते हो। यहाँ पे ट्यूटोरियल्स भी दिए होते हैं जिससे आपको पता चलता है कि चैलेंजेस क्या है और क्या प्रॉब्लम आपको सॉल्व करना है अपने डिजाइन के थ्रू। बेस्ट चीज ये है कि यहाँ पे सभी चैलेंजेस के लिए useful data and real examples मौजूद होते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस roadmap को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हो तो बहुत जल्द आप एक हाई पेइंग जॉब पा जाओगे। और भी इंटरव्यू अपॉर्चुनिटीज पाने के लिए don't forget to download the free Nextlevel app by Unacademy, link is in the description. और अगर आपको चैट जीपीटी यूज करके पैसे कमाने का साथ इजी फ्रीलांसिंग ऑप्शंस जानना है तो लेफ्ट वाले वीडियो को जरूर देखो। आज के लिए बस इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में एक और एक्साइटिंग अपॉर्चुनिटी के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।